नमस्कार दोस्तों स्पागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल बर्ज मीडिया में दोस्तों एमेजॉन के संस्थापक जेफ बिजोस को पचाड कर दुनिया के सबसे अमीर शक्स बने एलन मस्क ने ना केवल इलेक्ट्रिक कार कमपनी टेसला के संस्थापक हैं बल्कि उनके जीवन के बारे में कई सारी ऐसी बाते हैं जो आप जानना चाहेंगे टेसला के अलामा एलन मस्क फिलहाल चार और कमपनियों के भी मालिक हैं एलन मस्क 2001 से स्पेस से जुड़े आइडिया पर काम कर रहे थे इसके बाद 2002 में उन्होंने स्पेस एक्स खोली उन्होंने 100 मिलियन डॉलर की लागत से या कमपनी खोली थी या कमपनी रॉकेट बनाती है और उन्हें अंतरिक्ष में भेशती है माना जाता है कि इस कमपनी ने वो प्रोजेक्ट भी किये हैं जो नासा भी नहीं कर पाया अपनी इलेक्ट्रिक कारों के लिए मशूर टेसला के लिए एलन मस्क जाने जाते हैं एलन मस्क 2004 में Board of Directors के रूप में टेसला से जुड़े थे इसके बाद कमपनी ने काफी तरक्की की, वो इस कमपनी के CEO और Product Architects के तौर पर काम किया एलन मस्क के पास कॉलेज के दिनों में इतना पैसन नहीं होता था वो केवल होट डॉग और संतरे पर पूरा दिन गुजार देते थे ये नहीं मिलने पर केवल पास्ता के साथ हर इमिज और सौस से ही अपनी भूक मिटा लेते थे ये बात खुद एलन मस्क ने स्टार टॉक रेडियो से बातचीत में बताई थी एलन मस्क के नेटवर्ट 188 बिलियन यूएस डॉलर है जो की एमेजॉन के संस्थापक जेफ बेजोस के नेटवर्ट 187 बिलियन यूएस डॉलर से 1 बिलियन डॉलर जादा है ब्लूमबर्ग की और से जारी की जाने वाले अरब पतियों की सूची में एलन मस्क को पहले स्थान पर रखा गया है इस लिस्ट के अनुसार अब उन्होंने एमेजॉन के मालिक जेफ बेजोस को पीछे छोड़ दिया है इस सूची में 500 अरबपति शामिल है बता दे कि बेजोस 2017 से दुनिया के सबसे अमीर शक्स थे एलन मस्क सोलर और इलेक्रिसिटी के छेतर में काम करने वाली कमपनी सोलर सिटी में भी हिस्सेदार है अपनी इलेक्रिक टरनल के लिए जानी जाती दबोरिंग कमपनी का भी संचालन भी मस्क के हाथ में ही है इसके अलमा इंसानी दिमाग या शरीर को रोबोट से जोडने को लेकर रिसर्च कर रही नियूरा लिंक में भी हिस्सेदारी है तो दोस्तों एलन मस्क के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट सेक्षन में हमें जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और ऐसी ही खबरों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को जरूर दबा दें